जो K T M R C two hundred की Seat height है वो नॉर्मल बाइक से थोड़ी ज़्यादा है।
कि मेरी हाइट फाइव फुट एट इंचेस है, अराउंड अराउंड फाइव फुट एट इंचेस। तो मैं आपको अपनी बाइक पे बैठ के दिखाता हूँ।
अपने बाइक को पीछे करने में यानी रिवर्स करने में थोड़ी प्रॉब्लम आती है, बहुत तब फील होता है कि मेरे पैर अच्छे से। तो अब मैं अपने फ्रेंड को यहाँ पे लाता हूँ जिसकी हाइट है five foot two inches and देखते हैं कि वो इस बाइक पे कंफर्टेबल है या नहीं है। To my channel PisToN NaV. So आज की वीडियो में हम एक बहुत ही ज़्यादा कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चन और you can say एक कॉमन डाउट को एड्रेस करने वाले हैं। एंड वो डाउट ये है कि गाइज आप सबको पता है कि जो K T M R C two hundred की Seat height है वो नॉर्मल बाइक से थोड़ी ज़्यादा है। तो बहुत से लोगों का ये डाउट होता है कि what is the perfect height to ride this bike और what is the minimum height to ride this bike. तो आज के वीडियो में हम इन्हीं सारी क्वेश्चंस पे आपसे बात करेंगे, डिस्कस करेंगे। एंड गाइस साथ में मैं अपने एक फ्रेंड को भी लेके आऊँ जिसकी हाइट मुझसे थोड़ी कम है, तो वो भी आपको दिखाएंगे कि उसके लिए ये बाइक बनी है या नहीं बनी है। एंड साथ में ही हम आपको बताएंगे कि इस बाइक को चलाने के लिए परफेक्ट हाइट कौन सी होती है एंड ये बाइक कितने हाइट वालों को कंसीडर करना चाहिए और कितने हाइट वालों को कंसीडर नहीं करना चाहिए। So before starting this video, if you like today's video, just like, share and subscribe to our channel. तो चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी डिले के।
So guys, as you all know कि मेरी हाइट फाइव फुट एट इंचेस है, अराउंड अराउंड फाइव फुट एट इंचेस। तो मैं आपको अपनी बाइक पे बैठ के दिखाता हूँ कि जो मेरे फीट हैं वो किस तरीके से ज़मीन पे टच होते हैं एंड ये मेरे लिए कंफर्टेबल राइड है या नहीं है। तो चलो देखते हैं।
सो यहाँ पे मैं अपनी बाइक पे बैठ चुका हूँ एंड अब आप मेरे फीट को देख सकते हो। वेट में स्टैंड हटा देता हूँ। तो अब आप मेरे फीट को देख सकते हो कि ज़मीन से कितने अच्छे से टच हो रहा है। एंड गाइज मैं ये बताना चाहूँगा कि जो मेरे फीट का आगे वाला पोर्शन है वो बहुत ही अच्छे से टच हो रहा है। हाँ, मेरे फीट का पीछे वाला पोर्शन टच नहीं हो रहा है, but approximately seventy percent of my feet वो ज़मीन पे टच हो रहा है। एंड जिसकी वजह से जो मुझे मैनोवर करना है वो बिल्कुल भी उसमें प्रॉब्लम नहीं आती। लाइक आप देख सकते हो मैं अपनी बाइक को आगे और पीछे आराम से कर सकता हूँ without any worries. And guys जितना मेरा फीट टच हो रहा है वो मेरे लिए इनफ है। एंड गाइज यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा, एक और चीज़ हाईलाइट करना चाहूँगा, एंड वो ये है कि जब भी मेरे बाइक के पीछे कोई पिलियन बैठता है तो जो मेरा फीट है वो एकदम अच्छे से ज़मीन पे टच हो जाता है। मीन्स मुझे थोड़ी भी प्रॉब्लम नहीं आती। लाइक जैसा कि आप सामने देख सकते हो मेरी फीट बिल्कुल ऐसे टच होता है जैसे कोई पिलियन बैठता है, क्योंकि उससे Seat height थोड़ी सी कम हो जाती है, जिससे मुझे मैनोवर करने में और भी ज़्यादा आसान हो जाता है।
यहाँ पे मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा, जैसा कि मेरा बाइक अगर फ्लैट सरफेस पे होता है, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक फ्लैट सरफेस है, तो यहाँ पे मुझे अपनी बाइक को बैक करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट वहीं पे अगर रोड थोड़ा सा भी स्लाइड शेप में होता है तो वहाँ पे मुझे अपने बाइक को पीछे करने में यानी रिवर्स करने में थोड़ी प्रॉब्लम आती है। बहुत तब फील होता है कि मेरे पैर अच्छे से टिके होते तो शायद मेरा चला जाता। बट हाँ, अगर वो स्लाइड एक लेवल से ज़्यादा है तो, अगर कम है तो उसमें आपको प्रॉब्लम नहीं होती है, मीन्स मुझे प्रॉब्लम नहीं होती है, मैं आराम से अपने बाइक को मैनूवर उसमें भी कर सकता हूँ। तो चलो ये तो बात हो गई मेरी जिसकी हाइट फाइव एट है। तो अब मैं अपने फ्रेंड को यहाँ पे लाता हूँ जिसकी हाइट है five foot two inches and देखते हैं कि वो इस बाइक पे कंफर्टेबल है या नहीं है, उसकी फीट कितनी टच होती है, कितनी टच नहीं होती है। ये रही मेरी फ्रेंड, अब ये आपको दिखाएगी कि फाइव फुट टू इंचेस इस बाइक के लिए कंफर्टेबल है या फिर नहीं है। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो जो फुट है वो ज़मीन पे टच हो रहा है, बट सिर्फ आगे का 40% ही टच हो रहा है, जैसा कि आप देख सकते हो। 40% से भी कम, अराउंड 30% के आसपास पैर टच हो रहा है इनका ग्राउंड पे। बाकी इस तरफ से भी मैं आपको दिखा देता हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये भी अराउंड 30% ही टच है। बट गाइज मैं इतना कहना चाहूँगा कि फाइव फीट टू इंचेस बहुत ही मिनिमम होता है, किसी बंदे में बहुत ही मिनिमम होता है five foot two inches. But guys यहाँ आप देख सकते हो कि फाइव फुट टू इंचेस भी इस बाइक को अच्छे से होल्ड कर पा रहा है एंड ड्राइव कर सकते हैं। हाँ ये मैं मानता हूँ कि उतनी कंफर्टेबली ही नहीं, बट यहाँ पे वो ड्राइव कर सकते हैं। देखते हैं कि फाइव फुट टू इंचेस के इंसान के लिए मैनूवर करना ईजी है या फिर नहीं है। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो कि बाइक आगे तो आ रही है थोड़ी मुश्किल से, अब देखते हैं कि पीछे जाती है या नहीं। तो गाइज यहाँ आप देख सकते हो मैनूवर करने में बहुत ही ज़्यादा लिमिटेशंस है। मीन्स मैनूवर करना एक फाइव फुट टू इंचेस के इंसान के लिए थोड़ा सा मुश्किल है। बट हाँ यहाँ पे मैं एक चीज़ बोल देता हूँ कि अगर आपका हाइट फाइव टू है, हंड्रेड परसेंट आप ये बाइक ड्राइव कर सकते हो। जैसा कि आप सामने देख सकते हो जितना नीडेड होता है फीट को ज़मीन पे टच होना बाइक राइडिंग के लिए, उतना यहाँ पे टच है। तो अगर आपका हाइट फाइव टू है तो आप इस बाइक की तरफ जा सकते हो without any second thing. But हाँ यहाँ पे भी एक कैच है, वो क्या है वो मैं आपको आगे बताता हूँ। जैसा कि आपने देखा कि five foot eight inches and five foot two inches इंसान के लिए ये बाइक कैसी है एंड कौन बंदा इस बाइक को अच्छे से ड्राइव कर सकता है, कौन बंदा इसको अच्छे से ड्राइव नहीं कर सकता, ये भी आपने देख लिया। तो अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि what is the perfect height for K T M R C two hundred twenty twenty two. तो गाइस मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगा कि कोई भी बंदा जिनकी हाइट 5.5 फुट से ऊपर है वो इस बाइक को कंफर्टेबली राइड कर सकते हैं विदाउट एनी वरी। अब आप ये बोल रहे होगे कि 5.5 feet height तो मेरी है नहीं, मेरी तो 5'3 है, 5'4 है। तो गाइज वो भी इस बाइक को अच्छे से ड्राइव कर सकते हैं, बट उनको थोड़ा सा टाइम लग जाएगा इस बाइक में कंफर्टेबल होने में। बट वहीं पे जो भी बंदे 5.5 फुट से ज़्यादा के हैं उनको इस बाइक को ड्राइव करने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, वो कंफर्टेबली इस बाइक को ड्राइव कर सकते हैं। बट गाइज यहाँ पे मैं आपको एक पॉइंट बताना चाहूँगा, बट उस पॉइंट को बताने से पहले मैं चाहता हूँ कि मैं आपको ये बता दूँ कि आप इस बाइक के Seat height को कितना ज़्यादा एडजस्ट कर सकते हो। तो गाइज जैसा कि आप यहाँ पे मोनोशॉक सस्पेंशन इसका देख रहे हो, आप इसको एडजस्ट कर सकते हो, बट ज़्यादा लिमिटेशंस है इसमें, कॉज आप सिर्फ इसको मैक्सिमम 1 इंचेस के आसपास ही एडजस्ट कर सकते हो, उससे ज़्यादा ये एडजस्ट नहीं होगा। सो गाइज चलो ये तो बात हो गई। अब मैं आपको बता देता हूँ कि गाइज देखो आपकी हाइट कितनी भी हो फर्क नहीं पड़ता, अगर आपके पैर ज़मीन पे टच हो रहे हैं बाइक पे बैठने के बाद, तो आप उस बाइक को अच्छे से ड्राइव कर सकते हो। आपके हाइट पे नहीं, आपके ड्राइविंग स्किल पे डिपेंड करता है। सो गाइज अगर आपकी हाइट 5'2 है, 5'3 है, 5'4 है, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका पैर ज़मीन पे टच हो रहा है तो आप ये बाइक ड्राइव कर सकते हो। बस यही है कि जिनकी हाइट ज़्यादा है उनको कंफर्टेबल होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बट जिनकी हाइट थोड़ी कम है उनको कंफर्टेबल होने में थोड़ी ज़्यादा टाइम लगेगी। सो बस आज का वर्डिक्ट यही था। पे करते हैं इस वीडियो को एंड। अगर आपको आज की वीडियो थोड़ी इंफॉर्मेटिव लगी हो तो please like this video. And guys मैं एक चीज़ आपको फिर से बताना चाहूँगा कि हाइट पे डिपेंड नहीं करता है बाइक राइडिंग, सिर्फ और सिर्फ डिपेंड करता है आपके स्किल्स पे। So thank you so much for watching my video. And अगर आप इस चैनल पे न्यू हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे कर दें। तो मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव फन, बाय बाय।